नमस्कार दोस्तों, मैं अंकित वर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की जो आज की ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि हिमाचल प्रदेश में सैंतीस शिक्षक और स्कूल की छात्रा जो है वो संक्रमित निकली है। तो हिमाचल प्रदेश जयराम सरकार ने इस पर क्या फैसला लिया है, इसकी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो पर एंड तक बन रही है। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें हिमाचल प्रदेश की सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि प्रदेश में जो है बहत्तर नए मामले जो है एक दिन में कोरोना के आए हैं, जिसमें सैंतीस शिक्षक भी पॉजिटिव पाए गए हैं। तो हिमाचल प्रदेश में शुक्रवार को कोरोना के जो है तिहत्तर नए मामले जो हैं आए हैं, इनमें सैंतीस शिक्षक भी हैं। तो मंडी ज़िले में तरतालीस, सोलन चार, कांगड़ा पाँच, ऊना नौ, सिरमौर तीन, कुल्लू तीन, किन्नौर चार, चंबा और बिलासपुर में एक एक मामला आया है। इसके साथ ही प्रदेश में कोरोना संक्रमितों का कुल आंकड़ा जो है सतावन हज़ार सात सौ चौंसठ पहुँच गया है। सक्रिय मामले, पॉजिटिव मामले जो हैं वो चार सौ बासठ हैं। अब तक छप्पन हज़ार तीन सौ सोलह संक्रमित जो हैं ठीक हो चुके हैं और नौ सौ सत्तर की मौत हो चुकी है। मंडी ज़िले में जो है शुक्रवार को छत्तीस शिक्षकों समेत जो है कोरोना संक्रमण के जो है बतालीस नए मामले सामने आए हैं। अकेले पद्दर उपमंडल से ही उन्नीस शिक्षक पॉजिटिव पाए गए हैं। गोहर में पाँच, सुंदरनगर में एक, सरकाघाट, सदर बला और धर्मपुर में शिक्षक जो है संक्रमित निकले हैं। सभी को होम आइसोलेट कर दिया है। शुक्रवार करीब एक दर्जन स्कूलों के शिक्षक जो है वो कोरोना पॉजिटिव निकले हैं। निकलने से जो है हड़कंप मचा हुआ है। पहले ही सरकाघाट में सत्तर के करीब शिक्षक पॉजिटिव हैं और होम आइसोलेट होकर स्वास्थ्य लाभ ले रहे हैं। सीएमओ डॉक्टर देवेंद्र शर्मा ने कहा कि कोविड संक्रमित शिक्षकों को होम आइसोलेशन में भेज दिया गया है। शिक्षकों की कॉन्टैक्ट हिस्ट्री जो है खंगाली जा रही है। उधर मंडी जिले में कोविड वैक्सीनेशन कार्यक्रम भी चला हुआ है। शुक्रवार को जो है आठ केंद्रों में करीब 600 लोगों ने को जो है कोरोना वैक्सीन लगाई गई। वहीं जिला कांगड़ा में शुक्रवार को दो स्कूल कर्मियों सहित कोरोना के चार नए मामले जो हैं सामने आए हैं। तो वहीं सिरमौर जिला के ट्रांसगिरी इलाके के नेकता स्कूल का एक शिक्षक जो है कोरोना पॉजिटिव निकला है। लिहाजा स्कूल प्रबंधन ने शिक्षक को चौदह दिन के लिए क्वारंटीन कर घर भेज दिया है। वहीं दूसरे शिक्षक के घर में पिता के कोरोना पॉजिटिव आने के चलते उसे प्राथमिक संपर्क में रहने के कारण दस दिन के लिए घर भेज दिया है, ताकि स्कूली बच्चों को संक्रमण के खतरे से बचाया जा सके।
स्कूल के प्रधानाचार्य दिलीप सिंह नेगी ने जो है एक अध्यापक के कोरोना पॉजिटिव होने की जो है पुष्टि की है। वहीं हिमाचल में जो है छात्रा की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव 48 घंटे तक स्कूल बंद। तो हिमाचल प्रदेश के अब जिस भी स्कूल में अगर कोरोना पॉजिटिव आता है तो स्कूल जो है 48 घंटे के लिए बंद कर दिया जाएगा, ऐसा फैसला सरकार ने लिया है। तो हिमाचल प्रदेश की चंबा के वरिष्ठ माध्यमिक स्कूल साच में एक छात्रा के कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। शिक्षा विभाग के निर्देश पर जो है स्कूल को अड़तालीस घंटे के लिए बंद कर दिया गया है। छात्रा के कोरोना पॉजिटिव आने से स्कूल में हड़कंप मच गया है। छात्रा के संपर्क में आए विद्यार्थियों को सात दिन तक होम आइसोलेशन होम आइसोलेशन में भेज दिया गया है। लक्षण दिखने पर स्वास्थ्य विभाग ने छात्रा का टेस्ट करवाया था, इसकी रिपोर्ट जो है पॉजिटिव आई है। उच्च शिक्षा उपनिदेशक देवेंद्र पाल ने बताया कि स्कूल को जो है 48 घंटे के लिए जो है बंद कर दिया गया है। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं हिमाचल प्रदेश जयराम सरकार ने ये फैसला भी लिया है कि जिस स्कूल में जो है कोरोना पॉजिटिव आता है कोई, तो स्कूल जो है 48 घंटे के लिए जो है बंद कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये थी अभी की ताज़ा खबर, ब्रेकिंग न्यूज़। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।